जेस्री राम मित्रों कैसे हैं आप हमारे चैनल में आपका स्वागति मित्रों मित्रों नवरात्रा में वर्थ करने वाले उपवासकों के लिए कन्या पूजन करना परमधर्म माना गया है मानेता है कि कन्याओं को भोजन करवाने से मा लानी काफी प्रसन होती हो और भक्तों को शुक वे संपन रहने का आसिरवात प्रदान करती है इसके शाति कन्याओं को पूजन करने के लिए कन्याओं को कुछ उफार देने चाहिए जिसे आपके भर्ट का आपको उत्तम फल प्राप्त होता है मित्रो कन्याओं को भोजन करवाने के बाद उनको उफार देने की विदा है मित्रो कन्याओं को भोजन कराने से आपको मा दूर्गा का आसिरवात प्राप्त होता है तो हम आज बात करेंगे कि कन्याओं को भोजन करवाने के बाद उनको उफ़ार के रूप में क्या दिया जाए मित्रो कन्याओं को भोजन करवाने के बाद विदा करते समय नारियल का टुकड़ा दे कर विदा करे ऐसा करने से मा लक्षमी आप पर काफी परसन होती है क्योंकि नारियल या स्रीफ फल मा लक्षमी का प्रतीक माना जाता है कन्याओं को नारियल देने से आपके घर में शुक्षमरदी के शाथ मा लक्षनी का भी निवास होता है मित्रों इसके साथ ही आपको कन्याओं को भोजन कराने के बाद कुछ फल देना चाहिए इसका आपके जीवन में विशेश महत्व आता है कन्याओं को विदा करते समय कम से कम एक फल अश्य देना चाहिए इन फलों को देना काफी सुप माना गया है अगर आप कोई दूसरा फल नहीं दे सकते हैं तो कन्याओं को केला जरूर दे इससे मादुर्गा काफी प्रसन हो जाती है नवरात्रय में कन्याओं को फल देने से स्री हरी का आपके उपर आसिरवात बना रहता है और आपके घर में सुप शमदी बनी रहती है मित्रो इसके साथ ही आपको कन्याओं को भुजन कराने के पाद लाल सुन्डी या लाल वस्तर उपफार के रूप में देना चाहिए लाल रंग को काफी सुद्धा का प्रतिक माना जाता है और इससे मा घोरिक काफी प्रसन दो जाती है और यह रंग आपके जीवन में व्रदी के कारक को बताता है इसका दान करने से लोगों को जिनको संतान नहीं होती है उनको संतान की प्राप्टी होती है इसने मित्रो नवराती के दिनों में कन्याओं को गुजिन कराने के बाद आपको उनको लाल वस्तर जरूर देना चाहिए इसके साथ ही मित्रो कन्याओं को चावल देकर विदा करें परंपरा है कि महिलाओं करंपरा है कि कन्याओं को चावल देने से आपके सभी कष्ट दूर हो जाते हैं और आपके घर में धन की व्रदी होती देजिए मित्रो इसके साथ ही आपको कन्याओं को भूजिन करा के विदा करने के बाद आपको उन्हें हमेशा ही दान में शिक्का देना चाहिए मित्रो आप कण्याओं की जोली में शिखा डाल दे अपनी इच्छा के अनुसार ऐसा करने से मा भवानिक का आप पे आसिरवात बना रहता है और आपके घर में मा लक्षमी का सदाही वास बना रहता है मित्रत यह थी हमारी कुछ जानकारी अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को लाइक करें सेर करें और सब्सक्राइब करना ना भूले